नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का yuvashakti GK quiz में। तो दोस्तों आज जो है कि Bihar D.El.Ed entrance exams के लिए स्पेशल जो है कि bihar gk का टॉप 100 सेलेक्टेड क्वेश्चन लेके आए हुए हैं, जो आपके एग्जाम्स के लिए सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है, सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, तो जिसका भी अगला शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है तो इसे जरूर कवर करके जाइएगा। बस इतना क्वेश्चन आपसे भी पढ़ के जाइएगा, क्योंकि bihar gk से क्वेश्चन पेपर में पूछा जा रहा है, तो इतना सा काम जरूर कर लीजिएगा जिसका भी अगला शिफ्ट में एग्जाम होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सेशन को। आज की सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन ये बन रहा है कि बिहार दिवस कब मनाया जाता है। तो आप सभी को बताना चाहिए कि 22 मार्च को हर एक वर्ष हम सभी बिहार दिवस मनाते हैं और इसी दिन आपका जल दिवस भी मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रहेगा आप सभी को। 1912 में जो है कि बिहार आपका अलग होता है, किससे? बंगाल से अलग होता है, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया था कि बिहार बंगाल से कब अलग हुआ था, तो 1912 में। अगला है बिहार की राजधानी कहाँ पे है? पटना बिहार की राजधानी है और उच्च न्यायालय जो बिहार का है वो पटना में ही स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि बिहार का उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है, तो याद रखिएगा आप सभी ये आपका पटना में ही स्थित है। तो अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आंसर कर लीजिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है बिहार की राजकीय भाषा क्या है, तो आप सभी को बताना चाहिए बिहार की राजकीय भाषा क्या है, हिंदी और उर्दू। याद रखिएगा आप सभी ऑप्शन में ए राइट आंसर होगा, हिंदी और उर्दू बिहार की राजकीय भाषा है। अगला है बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है, तो याद रखिएगा आप सभी बिहार का राजकीय वृक्ष है पीपल, ऑप्शन में बी करेक्ट आंसर होगा। अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बताते चलिएगा, इससे क्या होगा सारा कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा और प्रश्न आपको याद होते चल जाएगा। इतना सा काम जरूर कर लीजिएगा। बैल इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जिसे गौड़ कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। यह बिहार का क्या है, राजकीय पशु है। जैसे भारत का राजकीय पशु क्या है, आपका बाघ है, उसी प्रकार से यहाँ पर बैल है। अगला है बिहार का राजकीय पक्षी कौन सा है, तो याद रखिएगा आप सभी गौरैया जो है बिहार का राजकीय पक्षी है। जिस प्रकार से झारखंड का राजकीय पशु क्या है, हाथी, और राजकीय पक्षी क्या है, तो वहाँ का एशियाई कोयल है, उसी प्रकार से यहाँ का गौरैया है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। तो या-, तो याद रखिएगा ऑप्शन में ए राइट आंसर हो जाएगा पटना। पटना में जो है कि सबसे अधिक जनसंख्या है बिहार में, ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में ए करेक्ट आंसर होगा, याद रहेगा आप सभी को। अगला है बिहार का राजकीय पुष्प क्या है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बिल्कुल गेंदा, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है डी नंबर ऑप्शन। तो गेंदा जो है फ्रेंड ये बिहार का क्या है, राजकीय पुष्प है। अगला है बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है, जैसे कि बताया कि सबसे अधिक जो है पटना का है, सबसे अधिक पटना का है, तो सबसे कम किसका है, तो ऑप्शन में से करेक्ट आंसर होगा शेखपुरा का, ध्यान रखेंगे आप सभी, याद रहेगा आप सभी को, याद कर लीजिएगा। अगला है बिहार में सबसे कम लिंगा अनुपात वाला जिला कौन सा है? तो देखिए सबसे कम लिंगा अनुपात जो है बिहार में वो मुंगेर जो है कि इसमें सबसे कम लिंगा अनुपात है, याद रहेगा आप सभी को। अगला है बिहार में सबसे अधिक लिंगा अनुपात वाला जिला कौन सा है? तो याद रखिएगा आप सभी ये आपका गोपालगंज बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखेंगे आप सभी। सबसे कम की बात किया जाए तो मुंगेर सबसे कम है और सबसे अधिक कहाँ पे है? तो गोपालगंज में है, याद रहेगा आप सभी को। अगला क्वेश्चन देखिए कि बिहार में सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो यानी कि सबसे अधिक साक्षरता यानी कि शिक्षित जो है वो किस जिले में है? रोहतास इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, याद रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार में सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला, तो सबसे अधिक अगर आपका रोहतास था तो सबसे कम आपका पूर्णिया बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन है कि बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला कौन सा है? यानी कि बिहार में वो कौन सा जिला है जहां पर सबसे अधिक वर्षा होता है। देखिए जितने भी फ्रेंड जुड़े हुए हैं आप सभी क्लासेस को लाइक जरूर कर लीजिएगा, आपका एक लाइक हमें मोटिवेट कराता है, इतना सा काम जरूर कर दीजिएगा आप सभी। देखिए आप सभी के लिए पर डे हम लगातार मेहनत करते हैं ताकि चाहते हैं कि आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट दिया जाए। हम अपने तरफ से पूरा हंड्रेड परसेंट एफर्ट लगाते हैं आप सभी के लिए। बस आपको क्या करना है, लाइक करना है और कम से कम आप सभी एक से दो ग्रुप में अपने साथियों के साथ इसे शेयर जरूर किया कीजिए। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी, ध्यान रखिएगा किशनगंज। किशनगंज में जो कि फ्रेंड सबसे अधिक वर्षा होता है। अगला है सबसे कम वर्षा वाला जिला कौन सा है? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएगा औरंगाबाद जो है कि इसमें सबसे कम वर्षा होता है। अगला है कि बिहार में सबसे ज्यादा ठंडा वाला जिला कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा गया। ध्यान रखिएगा आप सभी, गया सबसे ठंडा वाला जिला है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार में सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो देखिए बिहार में सबसे बड़ा नगर जो है वो पटना ही सबसे बड़ा नगर है बिहार का, यानी किसी करेक्ट आंसर है। मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या होता है? तो अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आंसर कर लीजिएगा। मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या है? बौद्ध मठ आपका अलग सवाल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, बौद्ध मठ इसका मूल अर्थ है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा कि बिहार में नमक सत्याग्रह कब आरंभ हुआ था? देखिए जब 1915 में महात्मा गांधी जी भारत वापस आता है और पहली बार जो है कि सारा चीज़ देखने के बाद 1917 में पहली बार जो है कि सत्याग्रह शुरू किया गया था, जो कि चंपारण सत्याग्रह था। पर यहाँ पर नमक सत्याग्रह की बात किया गया है, तो ये आपका कब किया गया था? याद रखेंगे 15 अप्रैल 1930 को किया गया था। ऑप्शन में ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग प्रस्तुत की गई थी।
तो ये कब की गई थी? 1906 ईस्वी में की गई थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। और 1912 में बिहार को अलग कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार का मुगल साम्राज्य के रूप में गठन हुआ था। बिहार का मुगल साम्राज्य के रूप में गठन कब हुआ था? 1580 ईस्वी में हुआ था, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए करेक्ट आंसर होगा। अगला है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड, तो याद रखिएगा पटना उच्च न्यायालय की स्थापना 1916 में किया गया था। ऑप्शन में ए बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला है, झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ था? देखिए बिहार से झारखंड जो पृथक हुआ था 15 नवंबर 2000 ईस्वी को हुआ था। 15 नवंबर को बिरसा मुंडा का जन्म हुआ था, इसी दिन जो को बिहार को, बिहार से झारखंड को अलग किया गया था। अगला है, बिहार और उड़ीसा कब विभाजन हुआ था? तो सबसे पहले बंगाल से बिहार निकला, बिहार से फिर उड़ीसा का पृथक्करण हुआ था और ये आपका 1936 में किया गया था और फिर 2000 ईस्वी में झारखंड इससे अलग हो जाता है। तो ऑप्शन में ए इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा। बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? राइट आंसर हो जाएगा सी जयप्रकाश नारायण। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन है कि बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? तो बिहारी के संपादक थे Babu Maheshwar Prasad. Babu Maheshwar Prasad B right answer होगा। अगला है, बिहार में किसान सभा की स्थापना किसके द्वारा की गई? देखिए बिहार में किसान सभा की स्थापना सहजानंद सरस्वती के द्वारा की गई थी। Option number C right answer होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन कौन सन में हुआ था, यानी कि किस ईस्वी में किया गया था बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन? तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस में किया गया था। ध्यान रखिएगा इसी समय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन भी होता है, तो option number C correct answer होगा। अगला है, बिहार में किस स्थान पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन हुआ था? देखिए 1922 का अधिवेशन जो किया गया था ये आपका गया में किया गया था, याद रखिएगा आप सभी, बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार बंगाल से कब पृथक हो गया? तो 1912 में पृथक हो गया था बिहार बंगाल से, और 1912 में ही कोलकाता से दिल्ली जो है कि भारत की राजधानी को स्थानांतरित कर दिया गया था, याद रहेगा आप सभी को। अगला है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बिहार का नेता कौन था? तो देखिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में बिहार का नेता वीर कुबेर सिंह जी थे, यानी कि ऑप्शन में ए राइट आंसर होगा। अगला है, पटना को प्रांतीय राजधानी कब बनाया गया था?
ए राइट आंसर होगा शेरशाह सूरी ने पटना को एक प्रांतीय राजधानी बनाया था, ध्यान रखिएगा। शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ पे है? सासाराम बिहार में है, तो याद रखिएगा। अगला है, बिहार में लोकप्रिय सुल्तान कौन थे? तो देखिए बिहार में लोकप्रिय सुल्तान जो था वो आपका शेरशाह सूरी ही था, ध्यान रखिएगा। बी करेक्ट आंसर होगा। इसका क्षेत्र बिहार ही था शेरशाह सूरी का। शेरशाह सूरी ने हुमायूं को पराजित किया था। अगला है, नालंदा विश्वविद्यालय का वैभव किसके हाथों से नष्ट हुआ था? जो नालंदा विश्वविद्यालय है इसको ध्वस्त करने में किसका हाथ था? बख्तियार खिलजी का, ध्यान रखिएगा। जो नालंदा विश्वविद्यालय है नालंदा जिला में पड़ता है, कुमार गुप्त के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। ये एक बौद्ध शिक्षा केंद्र था, ध्यान रखिएगा आप सभी। और ये बख्तियार खिलजी ने इसको जला दिया था। अगला है, किस मुगल शासक ने सर्वप्रथम बिहार को अपने साम्राज्य में मिला लिया था? तो याद रखिएगा आप सभी, ये अकबर के द्वारा किया गया था। बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालांकि हुमायूं को तो पराजित कर दिया था, पर अकबर जो कि बिहार को मुगल साम्राज्य में मिला लिया था। अगला है, किस काल में बिहार की राजनीतिक शक्ति, शैक्षिक एवं सांस्कृतिक गरिमा खंडित हुई? तो ये किस समय हुआ था? मध्यकाल में हुआ था, ध्यान रखिएगा आप सभी, मध्यकाल में हुआ था। ऑप्शन में ए राइट आंसर होगा। पाटलिपुत्र के संपादक कौन थे? तो देखिए पाटलिपुत्र की अगर बात किया गया है तो इसके संपादक थे उदयन। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ये क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप सभी। अगला है, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना हुआ था किससे? तो ये लकड़ी से बनाया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी, किससे? लकड़ी से। अगला है, पाटलिपुत्र में इनमें से किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनवाई थी? इनमें से कौन सा शासक है जिसने पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी बनवाई थी? तो याद रखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य ने। किसने? चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की स्थापना किया था, ध्यान रखेंगे आप सभी। अगला है, बिहार में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कुंवर सिंह का देहांत कब हुआ था? तो देखिए इसका देहांत जो हुआ था 9 मई अठारह सौ अंठावन को हुआ था। 9 मई अठारह सौ अंठावन को हुआ था। ऑप्शन में ए राइट आंसर होगा, डेट को याद रखेंगे। अगला है, बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र कौन सा है? बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र झारखंड में इसे कह सकते हैं कि धरती आबा कहा जाता है, याद रखिएगा आप सभी, धरती आबा कहा जाता है। और इसका कार्य क्षेत्र था रांची वाला क्षेत्र जो है, यही कार्य क्षेत्र था। ऑप्शन में डी करेक्ट आंसर होगा। हालांकि इसका जन्म खूंटी जिला में होता है। अगला है, स्वामी सहजानंद का संबंध किससे था?
बिहार के किसान आंदोलन से जुड़ा हुआ था, बिहार के किसान आंदोलन से जुड़ा हुआ था। अगला है चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? चाणक्य इसके गुरु थे। अगला है इनमें से कौन सा बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे? तो देखिए किसान आंदोलन के साथ जो जुड़े थे राजेंद्र प्रसाद, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े हुए थे। अगला है कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक कहाँ की गई थी? तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में हुआ था। Option number C correct answer होगा। अगला है श्री नरसिंह नारायण क्या थे? तो देखिए श्री नरसिंह नारायण जो थे वो समाजवादी थे, ध्यान रखिएगा आप सभी। कौन था जी? समाजवादी था, यानी कि ऑप्शन में सी की तरफ हम सभी जा सकते हैं। जो भी ऑप्शन में सी को टिक करें बिल्कुल राइट आंसर है। जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से संबंधित थे? तो देखिए जयप्रकाश नारायण जो है ये आपका समाजवादी पार्टी से संबंधित था, जयप्रकाश नारायण जी। अगला है रामचंद्र शर्मा किस गांव से थे? तो रामचंद्र शर्मा जो है ये आपका अमराहा से था। कहाँ से था जी? अमराहा से। अगला क्वेश्चन है कि जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? तो देखिए जग, जगत नारायण लाल को जो भेजा गया था बांकीपुर जेल भेजा गया था। ऑप्शन में सी राइट आंसर है। अगला है बिहार का केसरी से किसे संबोधित किया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, याद रखिएगा आप सभी। डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह को बिहार का केसरी कहा जाता है। अगला है कि किस देश की सीमा बिहार राज्य से जुड़ी है? तो बिहार राज्य के साथ एक ही सीमा जोड़ता है, वो आपका नेपाल जोड़ता है उत्तर की तरफ से। अगला है पुराने बिहार का कितना प्रतिशत जमीन लेकर झारखंड राज्य बना था? तो देखिए झारखंड जब बना था तो इसको कितना प्रतिशत जमीन दिया गया था? लमसम कह सकते हैं कि 45 पॉइंट आपका पचासी प्रतिशत या अप्रॉक्स इसको 46 प्रतिशत हम लेके चल सकते हैं, यानी कि इसका ऑप्शन में बी राइट आंसर होगा। अगला है आम की वह प्रजाति जो केवल बिहार में ही उपजाई जाती है उसका नाम क्या है? तो एक आम है सफेदा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, बिहार का शौक किस नदी को कहा जाता है? यह क्वेश्चन पूछ लिया गया है। बिहार का शोक जो कहा जाता है कोसी नदी को कहा जाता है। अगला है बिहार में बहने वाली नदियों में से किसका उद्गम अमरकंटक से होता है? देखिए अमरकंटक पहाड़ी जो है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच में ये पहाड़ी है। यहाँ से दो नदी का उद्गम होता है, एक आपका नर्मदा जो कि पश्चिम की ओर प्रभावित हो जाता है और यहीं से एक नदी और निकलता है जिसको हम सभी सोन कहते हैं और ये गंगा में बिहार में जाके आपका मिलन हो जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोन नदी। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, संपूर्ण बिहार राज्य स्थित है। तो देखिए संपूर्ण बिहार राज्य जो स्थित है ये आपका मैदानी क्षेत्र में है, ध्यान रखेंगे आप सभी, मैदानी क्षेत्र में है, जबकि झारखंड जो है वो पठारी क्षेत्र में है। अगला है बिहार में तेल शोधक कारखाना कहाँ पर है? तो बिहार में तेल शोधक कारखाना बरौनी, सभी को पता होगा, डी करेक्ट आंसर होगा। अगला है कि बिहार की कौन सी नदी पर बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण कार्य किया जाता है?
तो इस नदी को हम सभी कोसी कहते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी कोसी पर। अगला है, किस फल के उत्पादन में बिहार देश में अग्रणीय है? इनमें से वह फल कौन सा है जिसके उत्पादन में बिहार देश में अग्रणीय है? मखाना इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ध्यान रखेंगे आपसे मखाना। अगला है, बिहार में डालमिया नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? डालमिया नगर जो है ये आपका सीमेंट उद्योग के लिए प्रसिद्ध है, सी करेक्ट आंसर होगा, याद रखेंगे आप सभी। अगला है, बिहार में कोयले का अनुमानित भंडार जो है ये कितना है? तो बिहार में कोयले का अनुमानित भंडार लमसम जो है कि आपका 16 करोड़ टन है। कितना? 16 करोड़ टन। अगला है, पूर्वी मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो पूर्वी मध्य रेलवे क्षेत्र का मुख्यालय जो है ये आपका हजारी हाजीपुर, इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला है कि बिहार में केला उत्पादन का प्रसिद्ध क्षेत्र कौन सा है, यानी कि किस क्षेत्र में बिहार में केला का उत्पादन किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा हाजीपुर वाला क्षेत्र में। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, मखाना की खेती के लिए देश का अग्रणी राज्य कौन सा है? बिहार राज्य है। अगला है, कोकलत जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? यह क्वेश्चन ऑलरेडी पूछा गया है, तो इसको ध्यान रखिएगा आप सभी। कोकलत जलप्रपात ये आपका नवादा जिले में पड़ता है। किस जिले में? नवादा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर बिहार के सबसे पूर्वी भाग में स्थित है? तो देखिए, बिहार के सबसे पूर्वी भाग में जो स्थित शहर है उसे हम सभी कटिहार के नाम से जानते हैं। Option number B right answer होगा। अगला है, निम्नलिखित झीलों में से कौन सी बिहार में स्थित झील है, यानी कि इनमें से कौन सा झील है जो बिहार में है, इसे हम सभी क्या कहते हैं? अनुपम झील। अनुपम झील जो है ये आपका बिहार में है। सांभर तो ये आपका राजस्थान में है, ध्यान रखेंगे आप सभी, खारे पानी की झील है। अगला क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय किसके लिए प्रसिद्ध था? देखिए, नालंदा विश्वविद्यालय जो है ये बौद्ध धर्म दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। Option number C correct answer होगा। अगला है, नालंदा विश्वविद्यालय के विनाश के कारण थे। तो नालंदा विश्वविद्यालय जो विनाश हुआ था इसका कारण क्या था? तो मुसलमान इसका मुख्य कारण था। जो बख्तियार खिलजी ने इसको ध्वस्त किया था वो एक मुसलमान ही था। अगला है कि बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री क्या था? तो बिहार आने वाला पहला अंग्रेज यात्री रॉल्फ फिश था। कौन था जी? रॉल्फ फिश था, ध्यान रखेंगे आप सभी, सी करेक्ट आंसर होगा। अगला है, अंतिम मौर्य सम्राट कौन थे? बृहद्रथ अंतिम मौर्य सम्राट थे। ऑप्शन में ए राइट आंसर होगा। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे और इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य का पुत्र होता है बिंबिसार, बिंबी का बिंबिसार का पुत्र बनता है अशोक। उसके बाद सबसे अंतिम शासक बृहद्रथ थे। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, गुप्त सम्राट किसने हुनों को पराजित किया था?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्कंद गुप्त ने जो है कि हुनों को पराजित किया था, ये राइट आंसर होगा। सम्राट अशोक के पिता का नाम क्या था? तो बिंदुसार इसका बिल्कुल राइट आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। बिंबिसार हर्यक वंश का संस्थापक था, पर बिंदुसार इसका यहाँ राइट आंसर होगा। अशोक के शिलालेख में प्रयुक्त भाषा कौन सा है? तो अशोक के शिलालेख में जो भाषा प्रयोग हुआ था पाली भाषा का हुआ था, और ये बिहार से संबंधित क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे आप सभी, ये आपका बिहार हिस्ट्री का क्वेश्चन है। अगला है, वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है उसे हम सभी कौन सा कहते हैं? तो इंडिका इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। इसमें जो है कि पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन मिलता है। मेगास्थनीज इसके लेखक हैं। अगला है, अजातशत्रु के वंश का नाम क्या था? तो अजातशत्रु के वंश का नाम था हर्यक वंश। Option number A right answer होगा। इस वंश के संस्थापक थे बिंबिसार थे, ध्यान रखिएगा, बिंदुसार नहीं। अगला है, अजातशत्रु किस राज्य को पराजित नहीं कर पाए थे? तो राइट आंसर हो जाएगा अवंती। देखिए अवंती को अजातशत्रु पराजित नहीं कर पाए थे, जबकि कौशल हो गया, गुप्त हो गया और वज्जित वैशाली हो गया, इसको पराजित कर दिया था। ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? वैशाली में देखने को मिला था, ध्यान रखेंगे आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, निम्न नदियों में से सबसे अधिक नदी पथ परिवर्तन किया है किसने? तो नदी पथ सबसे अधिक जो परिवर्तन किया है वो कोसी, इसीलिए इसे बिहार का शोक कहा जाता है, विनाशकारी नदी माना जाता है। सबसे ज्यादा जो है कि अपना मार्ग बदलता है। किसके प्रयत्नों से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ था? तो ये हुआ था आपका श्री दीप नारायण सिंह के प्रयत्न पर हुआ था, श्री दीप नारायण सिंह के प्रयत्न पर। अगला है, निम्नलिखित में से बिहार के कौन से जिले में कुछ भाग में पश्चिम बंगाल को दे दिए गए? तो कौन सा क्षेत्र दिया गया था? पूर्णिया और मानभूम वाला, पूर्णिया और मानभूम वाला क्षेत्र, ऑप्शन में ए राइट आंसर होगा। अगला है कि स्वतंत्रता पूर्व बिहार में बड़े जमींदारों की राजनीतिक शक्ति बचाने का माध्यम क्या था? तो इसका माध्यम था आर्थिक स्थिति। ध्यान रखेंगे आप सभी, क्या था जी? आर्थिक स्थिति को बचाने का माध्यम था। ए राइट आंसर होगा। बलदेव सहाय ने महाधिवक्ता के पद से त्यागपत्र कब दिया था? तो ये आपका दिया था 1942 में। कब दिया था जी? 1942 में। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में कब हुई थी? तो देखिए कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की बैठक पटना में सबसे पहले जो हुआ था 1934 में किया गया था। कब किया गया था? 1934 में किया गया था। सी राइट आंसर होगा। मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? तो देखिए मुजफ्फरपुर में किंग्सफोर्ड की हत्या का प्रयास जो सबसे पहले किया गया था ये आपका 1908 में किया गया था। ध्यान रखेंगे आप सभी, डेट याद रहेगा आप सभी का। ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर है। पटना कलम अथवा पटना शैली का अंतिम चित्रकार किसे माना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, याद रखिएगा, ईश्वरी प्रसाद को माना जाता है। याद रखेंगे आप सभी, ईश्वरी प्रसाद को पटना कलम या पटना शैली का अंतिम चित्रकार माना जाता है। बिस्मिल्लाह खां संबंधित था किससे? तो बिस्मिल्लाह खां जो है ये सहनाई वादक था और यह सहनाई बजाया करता था। A sorry D correct answer होगा। गोपाल सिंह नेपाली ने निम्नलिखित में से किस पत्र पत्रिका का संपादन नहीं किया था? ध्यान रखेंगे आप सभी, क्या कहा गया है, नहीं किया था। तो ये आपका हंस वाला जो है इसका संपादन नहीं किया था, जबकि द मुरली किया है, प्रभात किया और सुधा किया, जबकि हंस वाला नहीं किया है। अगला है, महाकवि विद्यापति किस युग के पति थे? पति नहीं, इसको कवि कीजिएगा, किस युग के कवि थे? तो ये किस युग के कवि माने जाते हैं? मध्यकाल के कवि माने जाते हैं इसे, यानी कि ऑप्शन में सी करेक्ट आंसर होगा। दिनकर जी अपनी किस रचना से राष्ट्र कवि के रूप में प्रतिष्ठित हुए थे? तो ये रचना का नाम क्या है? रेणुका। याद रखेंगे आप सभी, कौन सी रचना है जी? रेणुका। ऑप्शन में बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि देश का पहला राष्ट्रपति बनने का गौरव प्राप्त होता है, और ये कहाँ के रहने वाले थे? अपना बिहार के रहने वाले थे। अगला है, राजकुमार शुक्ला किस गांव के निवासी थे? मुरली भरहवा गांव के निवासी थे। अगला है, सच्चिदानंद सिन्हा के साथ जुड़े हुए थे। तो ये किसके साथ जुड़े हुए थे? सविनय अवज्ञा आंदोलन के साथ नहीं, भारत छोड़ो आंदोलन नहीं, उपयुक्त में से दोनों नहीं, इनमें से किसी के साथ में नहीं। अगला है, कुबेर सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किस प्रांत से किया था? तो ये सभी को पता होगा, बिहार का जगदीशपुर प्रांत से किया था, यानी कि ऑप्शन में ए राइट आंसर होगा। अगला है, कुबेर सिंह कहाँ के राजा थे? तो ये आपका कहाँ का राजा था? जगदीशपुर, इसका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा। अगला है, कुबेर सिंह के विरुद्ध आरा में अंग्रेजी फौज का नेतृत्व करने वाला पहला सेना नायक कौन था? तो इसका नाम है कैप्टन डनवर था। कौन था जी? कैप्टन डनवर था, यानी कि बी राइट आंसर होगा। अगला है, कुबेर सिंह के पिता का नाम क्या था? जो वीर कुबेर सिंह जी हैं, इसके पिता का नाम क्या था? साहबजादा सिंह था, ध्यान रखेंगे आप सभी। अगला है कि बिहार के प्रचलित कला है, तो बिहार में जो प्रचलित कला है इसका नाम क्या है? मधुबनी कला, ध्यान रखिएगा आप सभी। कौन सी कला प्रचलित है बिहार में? मधुबनी कला। अगला है, इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? बिहार से संबंधित क्वेश्चन है और इसको याद रखिएगा, भगत सिंह ने दिया था। हालांकि इसको हिस्ट्री में पढ़ते हैं, पर बिहार हिस्ट्री में भी ये आपको पढ़ने को मिलता है।
चलिए आज के लिए इतना ही। आज की इस क्लासेस में कुल हंड्रेड क्वेश्चन कवर किए हैं। आज की ये क्लास के हिसाब से को नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आज की ये क्लास अच्छा लगा, हेल्पफुल हो तो क्लास को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करके जरूर जाइएगा और बताइएगा आज का ये क्लास कैसा लगा आप सभी को। चलिए जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा आप सभी। जय हिंद।